नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। आपके पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है, इस वक्त उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर, ठीक है। आपको शांत रहना है, अपने पार्टनर के बारे में सोचना है। देखते हैं उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है। फोकस कीजिएगा अपने पार्टनर के ऊपर, एक लाइक कर दीजिएगा। देखते हैं क्या एनर्जी हमें यहाँ पर मिलती है। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड कीजिएगा मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है, वो क्या फील कर रहे हैं मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके। देखते हैं। तो सबसे पहला card ten of pentacles. Oh my god, गजब, बहुत ही खूबसूरत। यहाँ पर जो एनर्जी आई है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी है गाइस। और, और देखते हैं यहाँ पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है। और मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा मोहक, ठीक है, उनको लगता है कि आप बहुत अट्रैक्टिव हो, आपकी जो पर्सनालिटी है गजब है। और जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी आई है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस आपके पार्टनर हो सकते हैं, टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन आपके पार्टनर हो सकते हैं। क्वीन, दो दो क्वीन यहाँ पर आई है। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है कि कोई और हो सकता है गाइस, क्योंकि दो दो क्वीन है यहाँ पर, और हो सकता है कि वो सिलेक्ट ना कर पा रहे हो, ठीक है, दो दो ऑप्शन हो सकते हैं उनके पास। देखो फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी बॉटम में है। डेफिनेटली मुझे तो ऐसा लगता है कुछ लोगों के लिए इस इंसान के घर परिवार ने किसी और को देख रखा है, और एक तरफ आप हो सकते हो, एक तरफ कोई और हो सकता है। आपके पार्टनर सोच रहे हैं इस इंसान की नज़र में आप एक ऐसे इंसान हो जो सिर्फ खूबसूरत नहीं हो, तो आपके दिल में बहुत ज़्यादा प्यार भरा है। और फोर ऑफ वॉन्ड्स और टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी क्या बता रही है कि आपके पार्टनर आपको शादी के लायक मानते हैं। इस इंसान को लगता है कि वो अगर आपके साथ शादी करेंगे तो वो सारी ज़िंदगी हैप्पी रहेंगे, खुश रहेंगे। और राशि है यहाँ पर Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces भी है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस स्ट्रॉन्ग आया है यहाँ पर, और टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। कुछ बातें छुपा रहे हैं, या वाइस वर्सा हो सकता है कि आप उनसे इतना ज़्यादा प्यार करते हो, उसके बावजूद भी उस इंसान को लगता है कि आप प्यार तो सच्चा करते हो, लेकिन आप उनसे कुछ बातें छुपा रहे हो। ऐसे भी आपके पार्टनर के दिमाग में इस वक्त चल रहा है। नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। गाइस मुझे ऐसा लगता है कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके पार्टनर कुछ बातों को क्लियर करना चाहते हैं। अब वो कोई भी बात हो सकती है, वो हर किसी के लिए अलग बात हो सकती है। फायर बहुत है आपके पार्टनर के अंदर, बात तो बात पर गुस्सा करते हैं, या अगर पास्ट में बहुत झगड़े हुए हैं ना आप दोनों के बीच में, तो आपके पार्टनर उन बातों को बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा।
इस इंसान को ऐसा लगता है कि अगर उस इंसान को आपने कुछ हर्ट किया तो फिर क्यों किया, ऐसी बातें आपने क्यों बोली कि आपके पार्टनर हर्ट हो गए। कुछ ऐसी बातें आपके पार्टनर के दिमाग में आज भी चलते जा रही हैं, लेकिन आपके पार्टनर का पूरा जो फोकस है आपके ऊपर है। इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि परिवार की तरफ से कुछ प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। मुझे यहाँ पर ऐसी भी एनर्जी आ रही है कि आपके पार्टनर के घर में हो सकता है उनका कोई बिजनेस हो, या अगर उनका परिवार का कोई बिजनेस है तो हो सकता है वो संभाल रहे हैं। कुछ तो ऐसी एनर्जी है, या तो वो बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं या उनके परिवार का कोई काम ऐसा हो सकता है। बॉटम में देखो व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है। आ, सारे के सारे साइन यहाँ पर है व्हील ऑफ फॉर्चून में, और कुछ ना कुछ नसीब के बारे में, डेस्टिनी के बारे में आपके पार्टनर सोच रहे हैं। मे बी कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर जिस वक्त का इंतज़ार कर रहे थे उनको लगता है कि वो सही वक्त अब आ चुका है, एक्शन लेना चाहते हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं। ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आई है गाइज, ठीक है। और क्या है, देखो एस ऑफ वॉन्ड्स, क्या बोला मैंने कि एक नई शुरुआत चाहते हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं, और यहाँ पर आया है एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी। एस ऑफ वॉन्ड्स हमें क्या बता रहा है कि आपके पार्टनर न कि सिर्फ अट्रैक्शन फील कर रहे हैं, वो इस रिश्ते के लिए एक नई शुरुआत के बारे में सोचे जा रहे हैं। वो अब चाहते हैं एक न्यू बिगनिंग, वो चाहते हैं सक्सेसफुल होना इस रिश्ते में, वो चाहते हैं अपने करियर में सक्सेसफुल होना। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर सिर्फ आपके बारे में नहीं तो अपने करियर के बारे में भी सोचे जा रहे हैं, क्योंकि इस इंसान को लगता है कि अगर आप उनके ज़िंदगी में आओगे तो वो सब कुछ ठीक होना चाहिए, आपके पार्टनर सक्सेसफुल होने चाहिए। एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यहाँ पर बता रही है कि आपके पर्सन एक न्यू बिगनिंग तो चाहते हैं। जहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है, आपका प्यार उन्हें बहुत मदरली लगता है, एक माँ जैसे अपने बच्चे से प्यार करते हैं ना, ऐसी एनर्जी यहाँ पर आई है कि उनको पता है कि आप उनसे कितना ज़्यादा प्यार करते हो और इसीलिए वो एक नई शुरुआत चाहते हैं। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, दिल टूटा है डेफिनेटली, या तो इस इंसान के बातों से आपका दिल टूटा है, या तो वाइस वर्सा हो सकता है कि आपकी बातों से इस इंसान का दिल टूटा है। और ज़्यादातर एनर्जी मुझे यही है कि आपका दिल टूटा है, आपके साथ इस इंसान ने रिश्ता ही तोड़ दिया, या किसी, जैसे मैंने पहले बोला था दो दो क्वीन यहाँ पर आई है, तो हो सकता है किसी और के लिए आपको इग्नोर किया गया था और दिल टूटा है आपका। देखो बॉटम में व्हील ऑफ फॉर्चून भी आया था और यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी है। मुझे तो ऐसा लगता है कि बैलेंस होने जा रहा है। अगर इस इंसान ने आपको दर्द दिया है तो इस इंसान को वो दर्द मिल चुका है, इस इंसान ने वो दर्द सह लिया है, या ये इंसान आपके दर्द को महसूस कर पा रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि थ्री ऑफ सोर्ड्स की जो एनर्जी यहाँ पर आई है, आपके पर्सन रिग्रेट है, पछतावा है और वो खुद भी तकलीफ से गुजर रहे हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप, आप ही तकलीफ में हो, आपके पार्टनर भी तकलीफ से गुजर रहे हैं। अ, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर इतने ज़्यादा गुस्से वाले हो सकते हैं और इस वजह से इस रिश्ते में कुछ चीज़ें ठीक नहीं रही थी पास्ट में। अ, मुझे ऐसी भी एनर्जी आ रही कि कोई और लेडी हो सकती है जो इस इंसान को कंट्रोल कर रही हो।
बार बार मुझे ऐसा बहुत फील हो रहा है कि आपके पार्टनर को कोई कंट्रोल कर रहा है, कोई जैसे कि हो सकता है कि इस इंसान के घर में कोई ऐसा इंसान हो सकता है, इनकी मदर हो सकती है, कोई भी हो सकता है जो इस इंसान को ना कंट्रोल करता है, इस इंसान को आपकी तरफ आने नहीं देता है, या इस इंसान को इतनी ज़्यादा जिम्मेदारियां डाल दी गई है कि तुम ये करो, तुम वो करो, तुम पहले जॉब करो, अपने फाइनेंस के ऊपर काम करो और फिर तुम्हारे लाइफ में तुम्हें जो करना है वो करो। ऐसे कुछ इस इंसान को एक बाउंड्रीज बना के रख दी है, इस इंसान को रोका जा रहा है, ऐसे भी कुछ लोगों के साथ रेजोनेट होगा। लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई की एनर्जी भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। ओवर थिंकिंग तो आपके पार्टनर करते ही करते हैं, लेकिन गुस्सा और नाराज़गी भी यहाँ पर है। और देखो एस ऑफ सोर्स और एस, दो एस यहाँ पर हमें मिल चुके हैं और ये दोनों एस बता रहे कि आपके पार्टनर एक न्यू बिगिनिंग के लिए रेडी है। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन खुद भी बड़े बेचैन हो गए हैं आपसे दूर रहकर, वो खुद भी नहीं चाहते आपसे दूर रहना, लेकिन कभी-कभी होता क्या है कि मजबूरी इंसान को रोक देती है। और इस इंसान की मजबूरी, मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान का दिल भी टूटा है उस मजबूरी को सहते सहते, इस इंसान ने जो बर्दाश्त किया है, मजबूरी हो सकती है। मुझे तो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर ने किसी के दबाव में आकर आपका दिल तोड़ दिया हो या किसी के कहने के ऊपर आपका दिल तोड़ दिया हो, ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है गाइस। थ्री ऑफ सोर्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ बताइएगा कि यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्स क्यों है। मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके लिए थ्री ऑफ सोर्स की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है, प्लीज़ यूनिवर्स बताइएगा थ्री ऑफ सोर्स की एनर्जी यहाँ पर क्यों है। एक कार्ड निकालना था, यहाँ पर दो दो आ चुके हैं। ओ माय गॉड, द टावर की एनर्जी है और फोर ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है। हमने क्लियर किया है थ्री ऑफ सोर्ड्स को और यहाँ पर हमें मिल चुके हैं दो दो कार्ड, एक दी टावर है और दूसरा है फोर ऑफ पेंटाकल्स। आपके पार्टनर के अंदर सडन चेंज हुए हैं, मतलब पहले इंसान आपसे ठीक से बातें करता था, बहुत ज़्यादा आपकी केयर भी करता था, लेकिन इस इंसान के अंदर सडन चेंज आ गया और अचानक इस इंसान ने आपसे दूर जाने का डिसीजन लिया था। ऐसे भी लोग यहाँ पर हैं। द टावर की एनर्जी और फोर ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी, आपके पार्टनर की जो हालत है, ठीक है, आज यहाँ पर आप जो रीडिंग देख रहे हो, आपके दिल में दर्द है, दुख है, इस इंसान को खो देने का डर है, ठीक है, इस इंसान ने आपके साथ जो किया, जो गलत किया, जो दर्द दिया, जो तकलीफ दी, जो दर्द और पीड़ा आपको सहनी पड़ी है, आप खुद भी बड़े परेशान हो। लेकिन अगर देखा जाए तो आपके पार्टनर भी एक अच्छे इंसान है। हो सकता है कि हालात में इस इंसान ने कुछ ऐसा कर दिया कि आपकी नज़र में इंसान गलत बन चुका है। फोर ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी, आपके पार्टनर कुछ लोगों के लिए, बहुत कम लोगों के लिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम से भी गुजर रहे हैं। इस इंसान को कुछ काम करना चाहता है इंसान। ज़्यादातर एनर्जी यहाँ पर यह है कि इंसान के दिल में बहुत दर्द और बहुत तकलीफ़ है और वो आपके साथ शेयर भी करना चाहता है, लेकिन वो इंसान आपके साथ शेयर नहीं कर पा रहा है। टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, स्कॉर्पियो एनर्जी यहाँ पर है। और मुझे ऐसा लगता है कि दी टावर, इस इंसान को भी दी टावर की एनर्जी ने बहुत ज़्यादा झंझोड़ के रख दिया है अंदर से। आपके पार्टनर भी खुश नहीं है, ना आप खुश दिखाई दे रहे हो ना आपके पार्टनर। और ज़्यादातर लोगों के लिए मुझे किसी तीसरे की वजह से ही यहाँ पर ऐसी एनर्जी होते हुए दिखाई दे रही है। और अगर अब की एनर्जी हम देखी जाए तो आपके पार्टनर एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं। एस ऑफ सोर्ड्स और एस ऑफ वॉन्ड्स दोनों की एनर्जी यहाँ पर बता रही है कि आपके पार्टनर एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं। ठीक है, अब देखते हैं मेरे जो व्यूवर्स हैं आपके दिल का हाल क्या है, क्या चल रहा है आपके दिल दिमाग में, देखते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड कीजिएगा मेरे जो भी व्यूवर्स हैं उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है इस वक्त। सबसे पहला कार्ड आपके लिए रहा है। देखो ये है आपकी एनर्जी। इस इंसान ने इतना बुरा बर्ताव किया, ठीक है, ये देख रहे हो ना, थ्री ऑफ सोर्ड्स और द टावर, इतना बुरा बर्ताव किया आपके साथ, और आज भी आपके दिल में इस इंसान के लिए प्यार है। ये यही तो बात है, आपके जो प्यार है इस इंसान के लिए इतना सच्चा है। और टू ऑफ कप्स की एनर्जी क्या बता रही है कि आप फिर भी इस इंसान के पास जाना चाहते हो, भले आपके मन में आता हो कि ये गलत है, इसने गलत किया, इसने धोखा दिया, जो कुछ भी आपके मन में आ रहा हो, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं आपका मन कहता है कि इस इंसान की तरफ आपको जाना है। कहीं ना कहीं आपको लगता है कि आपकी सारी खुशियाँ इस इंसान से जुड़ी है और आप इस इंसान के बिना नहीं रह सकते। आप भी बेकरार हो अपने दिल की बातें इस इंसान के साथ शेयर करने के लिए। कुछ आपके दिल में इतने ज़्यादा इमोशंस बढ़ते जा रहे हैं कि आपको लगता है कब कब वो दिन आएगा कि जब आप दोनों एक होंगे, आप दोनों एक दूसरे से अपने दिल की बात बोलोगे। और मुझे बहुत ऐसी एनर्जी आ रही है कि बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि दो महीने के अंदर हो सकता है कि आप दोनों की बात हो जाए, कॉल आ जाए, मैसेज आ जाए, कुछ ऐसी पॉजिटिव बात हो सकती है दो महीने के अंदर। और आपके दिल में भर भर के प्यार है गाइस, इसमें कोई डाउट नहीं, आप बहुत प्यार करते हो। और आपकी जो जोड़ी है ना बहुत खूबसूरत है, मतलब आप जब चलते हो ना जैसे लगता है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हो, इतनी खूबसूरत जोड़ी आपकी दिखाई देती है। ये बड़ी ब्यूटीफुल बात यहाँ पर है। और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है यहाँ पर। दिसन, वही तो आप चाहते हो ना ब्यूटीफुल ब्राइट एक फ्यूचर। टेम्परेंस, एक तो आपको ये रिश्ता स्पिरिचुअल लगता है, आप बहुत स्पिरिचुअल हो सकते हो, ठीक है। आपके दिल में जो इस इंसान ने दर्द दिया, तकलीफ दी, उसके बावजूद भी आप इस इंसान को माफ़ करने के लिए तैयार हो। आप बैलेंस चाहते हो। आपकी बस इतनी ही इच्छा रही है कि जो प्यार आपने इस इंसान को दिया है वो प्यार आपको भी मिले। इस इंसान को माफ़ कर सकते हो आप। और मुझे बहुत ऐसी एनर्जी आ रही कि एक ब्राइट फ्यूचर आप जो चाहते हो उसके लिए आपने इस इंसान ने अगर गलतियां भी की है तो आप इस इंसान को माफ़ कर रहे हो। ऐसी भी एनर्जी मुझे बहुत ज़्यादा आ रही है।
देखो डेफिनेटली मैंने अभी बोला ना कि इस इंसान ने कुछ गलतियाँ की है तो आप उसको माफ़ करने के लिए तैयार हो। एक बात आपको लगता है कि इंसान झूठ बोलता है, दूसरी बात आप इस इंसान को माफ़ करना चाहते हो, तीसरी बात यहाँ पर ऐसी भी है कि आपको लगता है कि इंसान ना ठीक से बातें करता है, ना इस रिश्ते को ठीक से निभाता है, इसने हमेशा आपको दर्द और तकलीफ़ दी है, हमेशा आपकी आंखों में आंसू दिए हैं इस इंसान ने। और सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी क्या बता रही है कि आप इस इंसान के झूठ से भी बड़े परेशान हो। ये इंसान बार बार झूठ बोलता है, ये इंसान किसी एक बात पर कायम ही नहीं रहता है, बार बार इसके जो थॉट्स है बदलते रहते हैं और चीज़ों को हैंडल ना कर पाने की वजह से इंसान खुद परेशान रहता है। इसको खुद समझ में नहीं आता कि वो करे तो क्या करे। और आप चाहते हो कि इंसान सही डिसीजन ले, आप चाहते हो कि इसने झूठ बोलना बंद कर देना चाहिए, आप चाहते हो कि आप दोनों एक हो जाने चाहिए। और कुछ लोगों के लिए ऐसा लगता है कि आपको हमेशा लग रहा है कि इंसान आपसे कुछ ना कुछ छुपा रहा है। और कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आप ऑनलाइन इस इंसान को देख रहे हो या ये इंसान बारी बारी आपको देख रहा है, आप ऑनलाइन हो नहीं हो, कब तक ऑनलाइन हो, क्यों आए हो, बहुत ज़्यादा नज़र रखी जा रही है ऑनलाइन इस इंसान के ऊपर, या तो आप रख रहे हो या तो ये इंसान आपके ऊपर रख रहे हैं, ठीक है। लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई की एनर्जी यहाँ पर आई है। और, और क्या है, देखो eight of cups, oh my god, कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे भी है कि इस इंसान ने आपको खुद ही छोड़ दिया है और इस बात की तकलीफ आपको है। बॉटम में है एट ऑफ पेंटाकल्स। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि इस इंसान ने खुद आपसे दूरियां बना ली, खुद ही ब्रेकअप कर लिया, खुद ही आपसे दूर चला गया और आज भी आप इस इंसान के इंतज़ार में हो। देखो यहाँ पर मुझे दो ग्रुप दिखाई दे रहे हैं। एक ग्रुप यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आप इस इंसान के झूठ से परेशान आ गए हो और आप इस सिचुएशन से, इस रिश्ते से लेट गो करना चाहते हो। बहुत कम लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि आप इस इंसान से दूर जाना चाहते हो, ठीक है। हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं करेगी। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपको खुद इस इंसान से दूर जाना है क्योंकि आप परेशान आ गए हो इसके झूठ से। तो कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कि आप खुद एफर्ट डालना चाहते हो, एट ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी, आप खुद कोशिश करना चाहते हो इस इंसान को वापस लाने के लिए। और कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आप चाहते हो कि इस इंसान ने खुद एक्शन लेना चाहिए, इस इंसान ने खुद मेहनत करनी चाहिए, इस इंसान ने खुद कॉल मैसेज आपको करना चाहिए क्योंकि ये खुद की गलती थी इसकी, ये खुद आपको छोड़कर चला गया था और आप चाहते हो कि ये खुद ही वापस आएगा। मुझे ऐसा लगता है कुछ लोग बिल्कुल एफर्ट डालना आपने बंद कर दिया है। आप जानते हो कि आज भले आप लेट गो करें, आज भले आप इस रिश्ते से दूर जाए, लेकिन कब तक आप इस इंसान को भूल नहीं पाओगे, ये ख्याल आपके मन में भी है। और बहुत ज़्यादा उदासी मुझे आपके मन में दिखाई दे रही है। कुछ लोग तो यहाँ पर डिप्रेशन में दिखाई दे रहे हो, परेशान आ गए हो इस इंसान की हरकतों से, ठीक है। अब देखते हैं दोनों की सेम फीलिंग देखते हैं, ठीक है, क्योंकि दोनों भी दर्द और दुख में मुझे दिखाई दे रहे हो। दोनों की सेम फीलिंग एक दूसरे के लिए क्या है, एक ही कार्ड निकालेंगे, ओके। इस वक्त दोनों की सेम फीलिंग एक दूसरे के लिए क्या है।
देखो दोनों भी गुस्सा हो, यहाँ पर भी देखो द एम्परर की ही एनर्जी है। दोनों भी इस रिश्ते में स्टेबिलिटी चाहते हो। अब हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं करेगी, लेकिन हाँ कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके अंदर भी ईगो है, आपके पार्टनर के अंदर भी ईगो है, आपके अंदर भी गुस्सा है, उनके अंदर भी गुस्सा है, उनको भी किसी बात की नाराज़गी है, आपको भी किसी बात की नाराज़गी है। मतलब कोई किसी को समझने के लिए तैयार नहीं है। आप भी अपनी चलाते हो, आपके पार्टनर भी अपनी अपनी चलाते हैं। अगर आप दोनों ने एक दूसरे को समझा, एक दूसरे की प्रॉब्लम को समझा और प्यार से अगर आप दोनों ने एक दूसरे से बात की तो बहुत सारे प्रॉब्लम आपके सॉल्व हो सकते हैं। ये दोनों की सेम फीलिंग है, ठीक है। दोनों भी प्यार करते हो और दोनों ने भी एक दूसरे की तरफ पीठ कर दी है, ऐसी एनर्जी यहाँ पर आई है। और मुझे ऐसा लगता है कि दोनों भी कुछ बातों को क्लियर भी करना चाहते हो। अगर गलतफहमियाँ हुई है तो दोनों के मन में है कि कुछ बातें क्लियर करनी चाहिए, ये दोनों के दिमाग में चल रहा है। और ओवर थिंकिंग तो दोनों भी कर रहे हो। देखो एक दूसरे से दूर हो, तड़प रहे हो, एक दूसरे को भूल नहीं पा रहे हो और उसके बावजूद भी आप दोनों एक नहीं हो पा रहे हो। ये एनर्जी यहाँ पर बहुत स्ट्रांग आई है। और मुझे लगता है कि सडन चेंज जो इस रिश्ते में आया है ना, इसकी वजह से आप दोनों की जो अवस्था है बहुत ख़राब हुई है। सडनली चेंज आया ना इस रिश्ते में, द टावर की एनर्जी आई है ना, सडनली चेंज हो गए और मतलब एक दूसरे की आपको ना आदत पड़ गई थी, आपको भी उस इंसान की आदत पड़ गई थी, उस इंसान को आपकी आदत पड़ गई थी। एक दूसरे से बातें करना, एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करना, इतनी ज़्यादा आदतें लग चुकी थी एक दूसरे की आपको, और अचानक सब कुछ बदल गया तो उसके बाद इतनी ज़्यादा निराशा आप दोनों के बीच में भी आई है। सिर्फ आपके अंदर निराशा नहीं है तो आपके पार्टनर के अंदर भी निराशा आई है। और ये जो दोनों की हालत है ये कई ज़्यादा आपके दोनों के रिश्ते पर बहुत ज़्यादा परिणाम कर रही है, ठीक है। तो समझने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, दोनों को एक दूसरे को समझने की आवश्यकता है। वापस राशि है यहाँ पर लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई की एनर्जी। अब यूनिवर्स आपको क्या बताना चाहते हैं, रिबर्थ होने वाला है। अब इससे ब्यूटीफुल क्या एनर्जी है कि जो कुछ भी हो रहा है अब उसका दी एंड होगा और एक नई शुरुआत होगी। और जो यहाँ पर रिबर्थ की एनर्जी है ना, मुझे ऐसा लगता है कि आपको अभी लगता है कि आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे प्रॉब्लम हैं और आपको लगता है कि ये प्रॉब्लम ख़त्म ही नहीं होंगे, लेकिन यूनिवर्स, ईश्वर आपको बताना चाहते हैं कि अब एक नई शुरुआत होगी, डेफिनेटली होगी, ठीक है। नंबर टेन कंप्लीशन का ही नंबर है। और देखते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि आप इतने ज़्यादा इमोशनल पर्सन हो, थोड़ा प्रैक्टिकल होने की आवश्यकता है, खुद को हील करने की आवश्यकता है। हीलिंग का भी कार्ड आपके लिए आया है। मुझे ऐसा लगता है कि पहले भी मैंने बोला ना कि मदर की तरह बहुत ज़्यादा नर्चर करते हो आप दूसरों को, दूसरों की केयर करते हो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम दूसरों की केयर करते करते इतना ज़्यादा बिजी हो जाते हैं कि खुद की तरफ ध्यान ही नहीं दे पाते, खुद के बारे में नहीं सोच पाते। तो आपको खुद से प्यार करने के लिए और खुद के बारे में सोचने के लिए कहा जा रहा है।
ठीक है। नो डाउट कि आप अच्छा काम कर रहे हो, दूसरों की चिंता कर रहे हो, दूसरे के बारे में सोचते हो, कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए कहा जा रहा है। और जो मन में दो दो थॉट्स आपके आ रहे हैं उसमें से आपको निजात पाने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है। छोटी छोटी चीज़ों को अगर कॉम्प्रोमाइज़ करके आपको खुशियाँ मिलती हैं तो डेफिनेटली आपको करना चाहिए। यहाँ पर जो दो दो थॉट्स आपके दिमाग में चलते जा रहे हैं या आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या डिसीजन लेना है अब लाइफ में आगे, तो शांत रहिएगा, थोड़ा मेडिटेशन कीजिएगा। शांत रहने से आपके बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व होंगे। नंबर सिक्स प्यार का नंबर है, शुक्र का नंबर है। आ, मुझे ऐसा लगता है कि वेनस की कुछ रेमेडी आप कर सकते हो, सफ़ेद चीज़ों का दान आप कर सकते हो। यही थी आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।